मुख्यमंतरी योगिया दितनात ने कहा है कि पराली फसल अपशिष जलाने से होने वाली छती के प्रती किसानों को जागरू करें किसी भी इस्तिती में कहीं भी इस मुद्दे पर किसानों से बस्तलू की सहन नहीं की जाएगी मुखमतरी ने कहा कि पराली को लेकर पहले ही गाइडलाइन जारी की जा चुकी है किसानों को पराली जलाने से होने वाले नुपसान और नहीं जलाने से होने वाले फाइदे के बारे में अभियान चला कर बताया जाए उन्हें बताएं कि पराली जलाना पर्यावरार के साथ आपकी जमीन की उर्वरा शक्ती के लिए भी ठीक नहीं है सुप्रीम कोट और NGT नेशनल ग्रीन ट्राइबूनल ने पराली जलाने को दंड़नी अपराद भोशित किया है किसान ऐसा करने की जगा उन योजनाओं का लाव उठाएं जिससे पराली को निस्तारित करने में उसे उपयोगी बनाए जा सकता है सरकार ऐसे किर्शी अंतरों पर अनुदान भी दे रही है कई जगा किसानों ने इन किर्शी अंतरों के जरिये पराली को कमाई का जरिया बनाया है बाकी किसान भी इसे इन से सीख ले सकते हैं किसानों के ये सारे चीजें बताई जानी चाहिए मालू हो कि पराली के साथ फसल के लिए सरवादिक जरूरी पोशकता तो हेट्रोजन, फासफोरस और पोटास, एनपीके के साथ अर्बों की संख्या में भूमी के मित्र बैक्टिरिया और फफून भी जल जाता है, यही नहीं बाद में भूसे की भी किलत बढ़ जाती है